हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सभी। तो rajasthan gk का एक टेस्ट करेंगे, टेस्ट नंबर 245 है, मोस्ट इंपॉर्टेंट इक्यावन क्वेश्चन। और आर का टारगेट है वो ज़्यादा नहीं रखते हैं, मात्र रखते हैं तीस क्वेश्चन का, कि इक्यावन में से तीस क्वेश्चन आपको सही करने हैं। और जो भी आपका स्कोर बनता है कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा। इस तरह की रोजाना अगर आपको टेस्ट लेने हैं तो इस बटन पे ओके कीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन पे ओके कर देना ताकि आने वाले जितने भी वीडियोज़ होंगे नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। और रिवीजन करने के लिए अगर आप इसकी पीडीएफ चाहते हैं तो ये टेलीग्राम का लिंक है, तो यहाँ से आप नॉर्मली इसकी पीडीएफ ले सकते हैं। और अगर आप इंस्टाग्राम यूज़ करते हैं तो वहाँ पर भी ज्वाइन कर सकते हैं ताकि नई नई अपडेट है वो आपको मिलती रहेगी, राइट। तो चलिए, सारे ये राजस्थान के कला साहित्य का टॉपिक है, कला साहित्य के क्वेश्चंस हैं और सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो अपना स्कोर ज़रूर बता के जाना है कि कितने आप सही कर सकते हैं। पहला आपका है कि किस बोली पर मालवी का प्रभाव पड़ा है, मालवी का शक्तिशाली प्रभाव जो है वो राजस्थान की कौन सी बोली पर? मालवी बोली का प्रभाव पड़ा है वागड़ी पर। वागड़ी बोली दक्षिणी राजस्थान में डूंगरपुर बांसवाड़ा का एरिया वागड़ क्षेत्र जो है, इसको नॉर्मली भीली बोली भी कहते हैं। बताना आप कमेंट करके आपको ये बताना है कि वागड़ी को भीली बोली किसने कहा था, ठीक है, कमेंट करके जरूर बताना। अगला आपका है कि कोल्यामाला जो ग्रंथ था उसमें मरुभाषा किसे कहा गया है? कोल्यामाला ग्रंथ उदयमल सूरी ने, यहाँ पर जो मरुभाषा शब्द यूज किया गया मारवाड़ी के लिए, मरुभाषा मारवाड़ी। और ये भी याद रखना है कि मरुभाषा का सबसे प्राचीन जो जानकारी मिलती है वो इसी ग्रंथ में नाम देखने को मिलता है, कोल्यामाला ग्रंथ में उदयतन सूरी जी का जो है संस्कृत भाषा में लिखा गया था, तो एक आपका सही है। अगला है कि वागड़ी बोली कहाँ बोली जाती है? और वागड़ी बोली अभी भी उन्होंने डिस्कस किया था वागड़ क्षेत्र में, और वागड़ क्षेत्र कहते हैं हम डूंगरपुर बांसवाड़ा को, तो डूंगरपुर बांसवाड़ा के क्षेत्र में एक आपका राइट आंसर। अगला है कि मारवाड़ी और ढूंढाड़ी दोनों की विशेषताएं रखने वाली बोली कौन सी, यानी कौन सी बोली जिसमें मारवाड़ी ढूंढाड़ी दोनों की प्रभाव पड़ा है, तो मालवी पर पड़ा है, मालवी बोली पर, तो राइट आंसर आपका एक नंबर। अगला है कि राजा या किसी व्यक्ति विशेष के मृत्युपरांत शोक व्यक्त करने के लिए जो काव्य लिखे जाते हैं उनको क्या कहते हैं? मृत्यु के उपरांत, मृत्यु के बाद में जो लिखते हैं मर्सिया कहलाते हैं, मर्सिया कहते हैं, तो बी आपका सही है। नेक्स्ट है कि इनमें से कौन सी रचना है जो मीराबाई की है? मीराबाई की रचना इसमें से कौन सी पदावली आती है, पदावली की रचना मीराबाई ने की थी, ठीक है। अब ये कमेंट करके बता दो कि मीराबाई ने एक संप्रदाय चलाया था, कौन सा संप्रदाय चलाया था? चलिए, महाराणा प्रताप के दरबारी विद्वान जिन्होंने मुहूर्तमाला ग्रंथ की रचना की थी और ये लिखी थी चक्रपाणि मिश्र ने। एक तो ये कि चक्रपाणि मिश्र की रचना है, किसके दरबारी कवि थे? महाराणा प्रताप के दरबारी कवि थे ये। नेक्स्ट है कि जोधपुर किले में पुस्तक प्रकाश पुस्तकालय की स्थापना किसने की थी? जोधपुर की एक पुस्तक प्रकाश, ये जोधपुर मेहरानगढ़ के दुर्ग में आता है और ये निर्माण करवाया था मानसी ने, ठीक है। किसके द्वारा करवाया गया था? मानसी के द्वारा करवाया गया था। नेक्स्ट है कि राजस्थान के किस संत के द्वारा सत्य भामाजी नु रूसण एक ग्रंथ की रचना की थी? सत्य भामाजी नु रूसण इस ग्रंथ की रचना की थी दादू दयाल जी, ठीक है। किसने की थी? दादू दयाल जी ने की थी, दादू पंत जिन्होंने चलाया था।
ठीक है, ढूंढाड़ी भाषा में। यहाँ पर एक क्वेश्चन का आंसर दे दो कि दादू दयाल जी का बचपन का नाम क्या था, मूल इनका वास्तविक नाम बता दो क्या था। चलिए, निम्बारक संप्रदाय की मुख्य पीठ कहाँ पर आती है? निम्बारक संप्रदाय की मुख्य पीठ जो आती है वो आती है सलेमाबाद में। ठीक है, सलेमाबाद, तो बी हो जाएगा आपका राइट आंसर। निम्बार्काचार्य जी ने चलाया था, अगर आपको याद है। नेक्स्ट आपका है कि रामसनेही संप्रदाय की शाहपुरा शाखा के संस्थापक कौन है? राम स्नेही संप्रदाय चलाया था रामचरण जी ने। ठीक है, रामचरण जी का है। रामचरण जी का जन्म हुआ था सोडा गांव टोंक में। ठीक है, कृपा राम जी इनके गुरु थे और शाहपुरा भीलवाड़ा में राम स्नेही संप्रदाय की प्रधान शाखा आती है जहाँ पर फूलडोल उत्सव मनाया जाता है। ठीक है, चलिए इसकी उप शाखा आ जाती है खेड़पा, सीएंथल आ जाती है, रेण शाखा आ जाती है। नेक्स्ट है कि जोधपुर में महामंदिर राजस्थान में किस संप्रदाय की प्रमुख पीठ है, प्रमुख गदी आती है? ये आती है माननाथी। नाथ पंथ जो है, नाथ पंथ का मानाथी पंथ आती है, मा, नाथ संप्रदाय का जो मानाथी पंथ आता है उसकी है यहाँ पर। ठीक है, नाथ संप्रदाय से यहाँ पर यह बताना है कि महामंदिर में यह जो माननाथी पंथ की शुरुआत की थी, माननाथी पंथ, तो इसके जो प्रवर्तक माने जाते हैं, प्रवर्तक का नाम बताना है। हालांकि महामंदिर का निर्माण करवाया था, मानसी नहीं करवाया था। अगला कि मुकाम है वो किसके लिए प्रसिद्ध है? मुकाम तालवा विश्नोई संप्रदाय के लिए प्रसिद्ध है, जाम्भोजी से रिलेटेड आता है, जाम्भोजी ने समाधि ली थी तालवा में, तो बी आपका राइट आंसर। अगला है कि संत पीपाजी का जन्म स्थान बताना है। संत पीपाजी का जन्म है वो कहाँ पर हुआ था? संत पीपाजी का जन्म होता है गागरोन में, गागरोन का दुर्ग झालावाड़ जिले में। ठीक है, चलिए दर्जी समुदाय के आराध्य देव माने जाते हैं। आपको कमेंट करके बताना है कि संत पीपाजी की गुफा कहाँ पर है। छतरी तो गागरोन की दुर्ग में है, गुफा कहाँ पर है वो बता दो। राजस्थान के किस संघ के प्रमुख पच्चीस बावन स्तंभ जो है, जिनको बावन शिष्यों को बावन स्तंभ कहते थे, और दादू दयाल जी के दादू दयाल जी के जो बावन शिष्य थे उन्हीं को बावन स्तंभ कहते थे। यहाँ पर एक चीज़ का आंसर दे दो आप लोग कि जो दादू दयाल जी हैं, ठीक है, इनकी जो प्रधान पीठ है वो कहाँ पर है और इनके पंच तीर्थ स्थल कौन कौन से हैं। पांच शाखाएं अलग है, पंच तीर्थ है वो बताने हैं। पाबू जी को किसका अवतार मानते हैं? पाबू जी को लक्ष्मण जी का अवतार माना जाता है। पाबू जी को लक्ष्मण जी का अवतार मानते हैं, तो राइट आंसर हो जाएगा आपका बी इसका सही आंसर। अगला है कि संत मावजी का संबंध किस क्षेत्र से है? संत मावजी जो हैं वो किस क्षेत्र से रहे हैं? डूंगरपुर क्षेत्र से रहे हैं। इनको वागड़ का धनी भी कहते हैं, निष्कलंक संप्रदाय आपको याद होगा। अगला है कि काजी हमीरावर्दी को किस स्थान पर सबसे पहले काजी बनाया गया था? काजी हमीरावर्दी को सबसे पहले जो काजी बनाया गया था ये बनाया गया था नागौर का। कहाँ का? नागौर का, तो सी आपका राइट आंसर। अगला है कि नाक में पहने जाने वाला आभूषण कौन सा है? इसमें से चुन्नी आभूषण जो है नाक में पहना जाता है, तो राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। अगला है कि सिर पर बांधे जाने वाले आभूषण को क्या कहते हैं? इनमें से कौन सा सिर पर बांधे जाने वाला आभूषण? चूड़ा रतन, चूड़ा रतन, तो बी हो जाएगा आपका राइट आंसर।
नेक्स्ट है कि राजस्थान में प्रथम मिशनरी केंद्र की स्थापना कहाँ पर हुई थी? प्रथम मिशनरी केंद्र की स्थापना हुई थी ब्यावर में, और ब्यावर आता है अजमेर जिले में। नेक्स्ट है कि जमेला आभूषण जो है ये कहाँ पर पहनते हैं? जमेला आभूषण पहना जाता है कान में, यानी बी हो जाएगा राइट आंसर। नेक्स्ट है कि राजस्थान में सागड़ी निवारण अधिनियम जो है वो किस वर्ष पारित किया गया था? और ये बात है उन्नीस सौ इकसठ में। अब सागड़ी प्रथा को और किस नाम से जानते हैं ये कमेंट करके आप बता दीजिएगा। नेक्स्ट है कि सिर पर पहने जाने वाला आभूषण कौन सा है? इनमें से सिर पर टीका आभूषण, टीका जो है सिर पर, तो राइट आंसर हो जाएगा बी आपका राइट आंसर। नेक्स्ट है कि आदिवासी स्त्रियों के द्वारा पहने जाने वाले वस्त्र बताने हैं। लुगड़ा, रेन सहित चुन्नट तीनों ही पहनते हैं, तीनों ही आदिवासी महिलाओं के हैं, तो राइट आंसर आपका चार नंबर। नेक्स्ट है कि राजस्थान में सबसे पहले किस जिले में कन्यावध को गैरकानूनी घोषित किया गया था? कन्यावध को गैरकानूनी घोषित किया गया था कोटा में सबसे पहले, तो बी आपका राइट आंसर। अब ये बता दो कि कोटा में उसमें शासक कौन थे। नेक्स्ट है कि भील जनजाति में कच्छाऊ कौन पहनता है? कच्छाऊ पहने जाते हैं, महिलाओं का वस्त्र होता है, महिलाएं पहनती है, तो बी आपका राइट आंसर। अगला है कि कौन सा त्यौहार हार कौन सा त्यौहार होली के लगभग एक पखवाड़े के बाद में आता है? होली के लगभग एक पखवाड़े के बाद में आती है गणगौर, ठीक है, तो गणगौर हो जाएगा बी आपका राइट आंसर। नेक्स्ट आपका है कि राजस्थान का प्रसिद्ध बणेश्वर मेला जो है किस महीने में बढ़ता है? बणेश्वर मेला आता है माघ महीने में, माघ पूर्णिमा के टाइम पर, और ये बढ़ता है डूंगरपुर जिले में, ठीक है। अब आप ये चीज़ का आंसर दे दो, डूंगरपुर में पर्टिकुलर जगह का नाम बता दो जहाँ पर बणेश्वर मेला बढ़ता है, ठीक है, जहाँ पर खंडित शिवलिंग की पूजा भी होती है अगर आपको याद होगा। अगला है कि जयपुर में तीज की सवारी किस महीने में निकाल जाती है? छोटी तीज को निकालते हैं, छोटी तीज जाती है सावन के महीने में, श्रावण मास में, तो एक आपका राइट आंसर। चलिए सीताबाड़ी का मेला कहाँ पर बढ़ता है? सीताबाड़ी का मेला बढ़ता है बारां जिले में, जो कि सहरिया जनजाति का सबसे बड़ा मेला है ये, ठीक है। यहाँ पर एक आश्रम है, किस मुनि का आश्रम है वो बता दीजिए। नेक्स्ट है कि सहरिया जनजाति के मेले के लिए एक प्रसिद्ध है। सहरिया जनजाति के मेले के लिए कौन सा बढ़ता है? सीताबाड़ी प्रसिद्ध है। सीताबाड़ी कब बढ़ता है ये मेला, अगर आप तिथि बता देंगे तो क्वेश्चन और भी अच्छा हो जाएगा। चलिए कौन सा मेला है जो वर्ष में दो दो बार बढ़ता है? दो बार जो बढ़ता है वो कौन सा है? जीण माता का मिलता है। जीण माता का मेला वर्ष में दो बार बढ़ता है। या फिर एक चीज़ याद रखना, रामदेव जी के सबसे लंबे गीत होते हैं और जीण माता के सबसे लंबे गीत होते हैं, यानी देवियों में जीण माता के और देवताओं में रामदेव जी के सबसे लंबे गीत होते हैं। तेजाजी का पशु मेला कहाँ पर लगता है? तेजाजी का पशु मेला मतलब नागौर में, परबतसर नागौर में बढ़ता है तेजा दसवीं के टाइम पर, और ये एक पशु मेला है और राजस्थान का सर्वाधिक आय वाला पशु मेला है ये। बाणगंगा का मेला कहाँ पर बढ़ता है? बाणगंगा एक नदी भी है, आपको याद होगा कहाँ पर है, जयपुर जिले में बाणगंगा नदी है, तो वहीं पर बाणगंगा का मेला भी बढ़ता है। नेक्स्ट एक बागेश्वर मेला का आयोजन है वो कब किया जाता है? बागेश्वर मेले का आयोजन जो है माघ पूर्णिमा, बणेश्वर वाला है ये, तो माघ पूर्णिमा को होता है, या राइट आंसर आपका एक नंबर हो जाएगा।
नेक्स्ट है कि जसवंतगढ़ पशु मेला कहाँ पर बढ़ता है? जसवंतगढ़ पशु मेले का आयोजन किया जाता है भरतपुर में। ये जसवंत पशु मेला आ जाता है तो भरतपुर में, यानी राइट आंसर आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट है कि मुकाम में जम्बेश्वर मेला वर्ष में कितनी बार बढ़ता है? जम्बेश्वर जी का मेला दो बार बढ़ता है साल में, दो बार, यानी दो नंबर आपका राइट आंसर। चलिए, कौन सा शहर है जहाँ पर दशहरा मेला प्रसिद्ध है? दशहरा मेला प्रसिद्ध है कोटा का। यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा सा क्वेश्चन है, आपको आंसर देना है कि इधर कोटा में जो दशहरे मेले की शुरुआत हुई थी वो किस शासक के शासनकाल में हुई थी? चलिए, पुष्कर का सबसे प्रसिद्ध मंदिर बता दो। पुष्कर का सबसे प्रसिद्ध मंदिर है ब्रह्मा जी का मंदिर, उत्तरी भारत का एकमात्र मंदिर जहाँ पर विद्युत रूप से पूजा की जाती है। राजस्थान में ब्रह्मा जी की और भी मंदिर हैं, लेकिन दो आंसर देना है बहुत इंपॉर्टेंट। एक तो कि ब्रह्मा जी का कौन सा मंदिर है जहाँ पर सावित्री माता के साथ पूजा की जाती है। दूसरा, राजस्थान का कौन सा मंदिर है ब्रह्मा जी का जहाँ पर ब्रह्मा जी की आदमकद की मूर्ति है। इन दोनों क्वेश्चन के आंसर आप कमेंट करके जरूर बताएंगे। नेक्स्ट है कि राजस्थान के किस जिले में भरतरी का मेला बढ़ता है? भरतरी का मेला बढ़ता है अलवर में, अलवर जिले में एक आपका राइट आंसर है। सर ये श्री बलदेव पशु मेला कहाँ पर लगता है? बलदेव पशु मेला Merta city, Merta city Nagaur, B आपका राइट आंसर। राजस्थान के किस जिले में राज्य स्तर पर अधिकतम पशु मेले लगते हैं? सबसे ज़्यादा पशु मेले लगते हैं नागौर जिले में। अब नॉर्मल मेले बता दो, सबसे ज़्यादा पशु मेले नागौर में हो गए तो सामान्य जो आम मेले होते हैं वो सबसे ज़्यादा कहाँ पर लगते हैं, किस जिले में, कमेंट करके ज़रूर बताना। राजस्थान का सबसे बड़ा साहित्यिक मेला राजस्थान में कहाँ पर आयोजित किया जाता है? सबसे बड़ा साहित्यिक मेला आयोजित किया जाता है उदयपुर में, जयपुर जिले में, तो राइट आंसर आपका एक नंबर। चलो अगला है कि भीलों में छेड़ा फाड़ना क्या होता है? छेड़ा फाड़ना यानी तलाक देना, छेड़ा फाड़ना यानी तलाक देने से संबंधित है। चलिए, बल्ले आभूषण जो है ये कहाँ पर पहनते हैं? बल्ले आभूषण पहना जाता है हाथों का आभूषण है हाथों में, यानी राइट आंसर आपका डी हो जाएगा। अगला है कि राजस्थान की संस्कृति में ओलंदी किसको कहते हैं? ओलंदी शब्द है वो किसके लिए? ये नॉर्मली नववधु के साथ में जो आने वाली लड़की या कोई भी महिला होती है उसके लिए यूज करते हैं, तो राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। अगला है कि नवनिर्मित गृह का उद्घाटन की रस्म कौन सी है? नया घर बनता है उसका उद्घाटन करते हैं, नागल करना कहलाता है, नागल रस्म होती है, सी आपका राइट आंसर। अगला है कि लॉर्ड डलहौजी ने स्त्रियों को विधवा विवाह से मुक्ति करने के लिए विधवा पुनर्विवाह अधिनियम जो बनाया था कौन से वर्ष में? विधवा पुनर्विवाह अधिनियम बना था अठारह सौ छप्पन में लॉर्ड डलहौजी के टाइम पर। यहाँ पर एक चीज़ बतानी है कि विधवा पुनर्विवाह अधिनियम जो बना था वो किसके प्रयासों से बना था, कमेंट करके जरूर बताना। विश्नोई संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? विश्नोई संप्रदाय के संस्थापक थे वो जाम्भोजी, ट्वेंटी नाइन नियम जाम्भोजी। अब विश्नोई संप्रदाय की स्थापना हुई कहाँ पर थी? मुकाम तालवा में तो समाधि ली थी। इस संप्रदाय की स्थापना बीकानेर की किस जगह पे हुई थी, ये कमेंट करके आप जरूर बताएंगे, और किस तिथि को हुई थी।
राजस्थान में उदरिया पद जो है इसका संबंध किससे है? और ये भील जाति से संबंधित आता है। क्वेश्चन नंबर इक्यावन की मंत्र राज प्रकाश है वो किस संत की आध्यात्मिक विचारों का संकलन है? मंत्र राज प्रकाश में, और ये हरिदास जी की, ठीक है, हरिदास जी, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा सी, इसका सही आंसर, ठीक है। चलिए तीन ही ऑप्शन इसमें, एक नीचे रह गया। इक्यावन में से कितने सही किए कमेंट करके जरूर बताना, और वीडियो को लाइक शेयर करना अगर आपको ये क्वेश्चंस पसंद आए हैं, अगर आपको हमारी छोटी सी मेहनत अगर पसंद आती है तो लाइक शेयर जरूर करना, और नई नई वीडियो डेली लेते रहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। इसके अलावा इसकी अगर पीडीएफ लेना चाहते हैं इसकी भी, और इससे पहले भी जो ढाई सौ टेस्ट किए हमने उनकी पीडीएफ भी आपको वहीं पर मिलेगी एक जगह, ठीक है, तो आप ले सकते हैं। Prahlad Saran सर के नाम से चैनल का, टेलीग्राम चैनल का नाम है, और फेसबुक पेज का भी और इंस्टाग्राम का भी लिंक है, तो वहाँ पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। चलिए थैंक यू.